प्रीव्यू शुरू करने से पहले एक जरूरी बात, अगर आप ये प्रीव्यूज पहली बार देख रहे हैं, जस्ट साइनेजेस का मतलब यहाँ पे आपको समझा रहा हूँ। अगर यहाँ टिक है, जैसे आप देख सकते हैं पिच के नीचे टिक है, इसका ये मतलब है कि जो पिच है वो प्लेयर को सूट करती है। क्रॉस है मतलब वहां पे खराब है, जैसे यहाँ पे आपको दिख रहा है क्रॉस मतलब उन, उस प्लेयर का स्पेसिफिक का फॉर्म खराब है। उसके अलावा यहाँ आपको दिख रहा है एक opportunity meter on the top right and risk meter on the bottom right. तो अपॉर्चुनिटी मीटर जितनी ज्यादा ज्यादा उतनी ज्यादा अच्छा, मतलब प्लेयर को ज्यादा अपॉर्चुनिटी मिलेगा इन द गेम। जैसे जायसवाल ओपनिंग करते हैं तो उनकी अपॉर्चुनिटी ज्यादा बढ़ जाती है, या अगर आप कोई ऑलराउंडर का प्लेयर कार्ड देखेंगे तो वहां पे भी अपॉर्चुनिटी थोड़ी ज्यादा होगी, एज लाइकली ज्यादा है कि वो ज्यादा खेलें। रिस्क मीटर एक मिक्स चीज है, बॉलर्स के लिए ज्यादा हो तो बेहतर एंड बैटर्स के लिए कम हो तो बेहतर, क्योंकि अगर बैटर कम रिस्क लेता है मतलब आपको ज्यादा फैंटेसी वैल्यू दे सकता है, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं विद जॉस बटलर। वाइल अगर ज्यादा रिस्क ले रहा है मतलब बाउंड्री बोनस पॉइंट्स की अपॉर्चुनिटी ज्यादा है, बट ये भी चांस है कि जल्दी आउट हो जाए। तो रिस्क मीटर जितना कम बेहतर फॉर द बैटर एंड जितना ज्यादा फॉर द बॉलर उतना बेहतर, क्योंकि अगर एग्रेसिव बॉलर है तो विकेट लेने के चांस ज्यादा। एंड रिस्क ड्रॉप का क्या मतलब है कि क्या सिचुएशन में आप इस बैटर को ड्रॉप कर सकते हैं। अगर यहाँ पे लिखा हुआ है although can be cramped with balls close to the body, मतलब अगर कोई पेसर है सामने वाली टीम में जो उस तरीके की बॉलिंग करता है तो आप चांस ले सकते हैं उस स्पेसिफिक बैटर पे। तो ये हुए मतलब इन स्पेसिफिक चीजों का। एंड अब चलते हैं प्रीव्यू की तरफ। हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का to the big clash. It's time for Mumbai versus Chennai and ये गेम हो गया at Wankhede. Lot of big news for you. कौन सा है वो बड़ा मैचअप जो सूर्या को परेशान करेगा, कौन से वो इंटरेस्टिंग मैचअप्स जो आपके लिए हाई सिलेक्ट ड्रॉप प्लेयर्स को ड्रॉ ड्रॉप करना आसान हो जाएगा, एंड कौन से लो सिलेक्ट प्लेयर्स आपके लिए आज ऊपर आ सकते हैं, ये सब हम डिस्कस करेंगे थ्रू this preview. तो एंड तक बने रहेगा एंड अगर कोई भी फीडबैक हो तो बिल्कुल कमेंट्स में शेयर करिए। And without wasting any further time let's get straight. So it's at the Wankhede today, the Mumbai versus Chennai clash, and win prediction is towards the Mumbai Indians. Of course, मैं सपोर्ट कोई अलग टीम को कर रहा हूँ यहाँ पे, बट जो कंडीशंस हैं काफी कंड्यूसिव है to good batting and to express pace bowling. अब इन दोनों में से I think outweigh करती है मुंबई टू चेन्नई, सो अपने बायस को मैं यहाँ पे बीच में नहीं आने दे रहा। I think it should be Mumbai's game, but of course if Chennai wins, more than one person will be happy, including me. And leagues हमारी रेगुलर रहेंगी एंड इंश्योर आप Exchange22 पे अभी साइन अप करिए, वहां पे रुपीज हंड्रेड रियल कैश आपको मिल रहा है on sign up. And my master eleven पे एक गिव अवे चल रहा है, फिफ्टी थाउजेंड का कॉन्टेस्ट ऑलरेडी ओपन है, मैंने टेलीग्राम पे भी शेयर किया है, यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ, तो आपको जाके ज्वाइन करना है। बहुत सारे प्राइजेस है without paying any entry fee, so don't miss out on the chance. And चलते हैं अब आगे की तरफ, कुछ इंटरेस्टिंग कॉन्टेस्ट भी चल रहे हैं ऑन mymaster11, जहाँ पे आप बड़ी बड़ी प्राइजेस यहाँ पे जीत सकते हैं on very very small entry fees. So good chance for you to test your skills, make multiple teams, तो बिल्कुल जाके ये कर सकते हैं आप अभी के अभी।
And remember to join us at the rate Fantasy Cric Pro on Twitter and Telegram. Final teams and updates आपको वहीं पे मिलेंगी। And like always, like, comment, share जरूर करिएगा। अगर आप नए हैं चैनल पे तो बेल आइकन जरूर हिट करिए ताकि आगे कोई भी नए वीडियोस है उसके नोटिफिकेशंस आपको आते रहें। टैक्टिकल कॉर्नर की तरफ चलते हैं तो दोनों टीम्स काफी स्ट्रांग है। यहाँ पे एक जो आपको ग्लेयरिंग रेड दिख रहा है वो है एमआई की मिडिल ओवर्स बॉलिंग, जहाँ पे थोड़ी सी प्रॉब्लम्स हुई है उन्हें। एंड हमें पता है कि चेन्नई बहुत ही हैवी फॉर्म में चल रही है। एंड इनफैक्ट ये कह सकते हैं कि चेन्नई में मुंबई के ज्यादा प्लेयर्स हैं। कैसे, वो मैं आपको प्लेइंग 11 की तरफ बताऊंगा। बट मिडिल ओवर्स में in good batting conditions I think Chennai batters वहां पे बिल्कुल कैश इन कर सकते हैं। एंड वाइल डेथ बॉलिंग की बात की जाए, चेन्नई की डेथ बॉलिंग अच्छी चली है, but it's relied more on variations and वो वेरिएशंस वानखेड़े में उतनी नहीं चलती as a pitch generally skids on and it's good for batting. तो वहां पे टिम डेविड जैसे बैटर बिल्कुल कैश इन कर सकते हैं। तो इन बातों का ध्यान रखिए, स्पेशली आप जब अपने जीएल रोटेशंस कर रहे हैं। वेदर रिपोर्ट इज क्लियर, बहुत ज्यादा गर्मी एंड बहुत सारी humidity as you expect in Mumbai. So dew will play a big part in the second innings and ball थोड़ी सी वहां पे स्किड ऑन हो सकती है। अब तक हमने देखे हैं गुड बैटिंग कंडीशंस। एक बात जो हमने देखी है कि स्टार्टिंग में दोनों बार जब ये नाइट गेम हुआ है यहाँ पे स्टार्टिंग में कंडीशंस उतनी आसान नहीं रही है, थोड़ी सी हेल्प रही है फॉर द बॉलर्स। तो अगर आपको कोई भी जीएल रिस्क लेना है on your batters, that will be in the first innings and जो batters in the first six overs batting करते हैं। अब चलते हैं एक्सपेक्टेड प्लेइंग 11 की तरफ। मैंने जैसे कहा कि मुंबई के ज्यादा प्लेयर्स चेन्नई में है। कैसे? आप रहाणे को देखिए, मुंबई के लिए खेलते हैं। शिवम दुबे प्लेस फॉर मुंबई, उसके बाद Shardul Thakur and Tushar Deshpande both play for Mumbai. And, uh, अगर आप गिनना चाहें तो रवि, uh, ऋतुराज गायकवाड़ भी महाराष्ट्र के लिए खेलते हैं, so from the same state. तो पांच प्लेयर्स यहाँ पे in the first 11 play for this team itself. तो कंडीशंस अच्छे से बिल्कुल ये जानते हैं। एंड एमआई की बात की जाए तो ऑफ कोर्स सेम लाइनअप हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं एज लास्ट टाइम, काफी अच्छा इन्होंने किया था। तो चलते हैं टुवर्ड्स द टीम्स. उसके पहले ये बात का ध्यान रखिए कि एंट्री फीस अब कम है ऑन टॉप लीग्स। आप जो 5750 भरते हो on top apps to play and enter, यहीं पे माई मास्टर पे आप 5500 में सेम लीग ज्वाइन कर सकते हैं टू विन योर प्राइजेस। तो अच्छा खासा मौका है to save your entry fees. And of course मैं इससे हमें भी कुछ बेनिफिट होता है जब आप जो ऐप्स पे हम आपको बता रहे हैं वहां पे खेलते हैं तो we will also get some benefit and ये जो कंटेंट हम बना पा रहे हैं बिल्कुल बनाते रह पाएंगे। सो इंश्योर कि आप ज्वाइन करें। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 5500 में वो 10,000 वाला कॉन्टेस्ट है जो दूसरे ऐप्स पे कहीं ज्यादा है, एंड ये छोटी लीग्स में भी सेम चीज है। So it's a good chance for you to save some entry fee and also support us. तो आप चलते हैं आगे की तरफ। इन्वेस्टमेंट लीडर बोर्ड में ऑफकोर्स आपका रैंक बढ़ता रहेगा, पहले आपको बता चुका था मैं। So let's get straight into it. Mumbai Indians की बात करते हैं एंड द फर्स्ट बैटर यहाँ पे रोहित शर्मा। अगर अपफ्रंट मूवमेंट अच्छे से निकाल लिया तो अच्छी पारी खेलेंगे। अगर आरसीबी भी हमने देखा था कि स्टार्टिंग में उन्हें थोड़ा सा समय लगा था to get off and RCB की बॉलिंग काफी पुअर थी। सो आई थिंक सीएसके से better bowling of course for this conditions.
अभी के लिए मेरे लिए एक 50-50 पिक, मैं ऐसा नहीं कहूंगा कि एक स्ट्रेट फॉरवर्ड पिक होंगे। लास्ट तीन साल में सिर्फ तीन फिफ्टी मारी है Mumbai, so that is a big benchmark for you कि इतना खास फॉर्म इनका चल नहीं रहा, but of course threes, thirties, forties ये आपको आसानी से दे देते हैं on most days. Ishan Kishan top batter, two wicket keeper batters from Jharkhand in this game, and of course क्योंकि ये बैटिंग करेंगे अच्छे पिक एंड इजी पिक हो जाएंगे आपके लिए। धोनी आपके लिए सिर्फ एक जीएल पिक रहेंगे in this game. Of course his numbers versus Chennai are decent and at Mumbai भी उन्होंने अच्छा किया है। स्काई की बात की जाए तो बहुत ही बड़ा मैचअप इनके लिए versus Jaddu and versus Shardul. क्या है वो मैचअप, कितनी बार आउट हुए हैं ये मैं आपको बताऊंगा in the matchup section, but एक हिंट, स्ट्राइक रेट सौ से कम का है, मतलब बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग मैचअप है ये। वर्सेस चेन्नई सिर्फ चौबीस का एवरेज, क्यों? क्योंकि ये मैचअप वहां पे प्ले में आ रहा है and at Mumbai of course बहुत ही ज्यादा अच्छे नंबर्स, तो ऑफकोर्स आपके बेस टीम में रहेंगे, बट मे बी इस गेम में आप सीवीसी पे चांस ना लें इन पे because of those specific scenarios. अब चलते हैं आगे की तरफ। तिलक वर्मा बहुत ही ज्यादा अच्छे प्लेयर, ऑफ कोर्स अपॉर्चुनिटीज इनकी कम होती रही हैं since Sky has come into the game, but ये गेम में इंपॉर्टेंट रह सकते हैं एज चेन्नई के लिए spin bowling is an ace and ये स्पिन बॉलिंग बहुत ही ज्यादा अच्छी खेलते हैं। 60 के average versus Chennai and at Mumbai भी ठीक ठाक number, so definitely you can try him. अगर नबी नहीं खेलते तो क्या पता लेफ्ट हैंडर्स के सामने एक दो ओवर्स ये करने भी आ जाए। Hardik Pandya 8 wickets versus Chennai and 208 की 208 runs and at Mumbai 35 wickets and काफी सारे रन। सो ऑफ कोर्स ये भी आपके बेस टीम में रहेंगे, बट इनके भी कुछ मैचअप्स हैं इस मुकाबले में। सो I think कि थोड़ा सा ससेप्टेबल वहां पे हो सकते हैं, बट क्योंकि अब बॉलिंग भी कर रहे हैं वापस, एक top captaincy vice captaincy choice ये बन जाएंगे। Tim David definitely a GL pick in this game. पहले बैटिंग करते हुए specially down the order Chennai की डेथ बॉलिंग एक कंसर्न है एंड वहां पे बिल्कुल ये स्पेशली इन कंडीशंस में कंसर्न है एंड वहां पे ये गेम में आएंगे। Romario Shepherd another big hitter, ये खेलते हैं for GSK in the star 20 and may be थोड़ा सा पता उन्हें इन, इनके मैनेजमेंट स्टाइल के बारे में एंड uh, पहले बॉलिंग करते हुए थोड़े डेंजरस बन जाते हैं विद द बॉल। पॉसिबल है कि कुछ ओवर्स डालें बट नॉट टू श्योर क्योंकि लास्ट गेम में कोटा पूरा नहीं किया in spite of Madhwal getting hit for a few runs and with the bat थोड़ा कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। Lower order batter plus pacer है, not offie, so cancel offie that. फिर है Mohammad Nabi, the actual lower order batter plus offie. इनका रोल बन सकता है इस मुकाबले में क्योंकि जडेजा है सामने, शिवम दुबे है सामने, तो कुछ ओवर्स ऑफ ऑफ स्पिन बिल्कुल ये डाल सकते हैं। इवन अप टॉप रचिन रविंद्र है, सो अगर वो सेटल हो गए पॉसिबल है कि इनका काम वहां भी बन सकता है। तो अगेन ये एक जीएल पिक ही बनेंगे क्योंकि एक दो ओवर्स ही कर रहे हैं हर मुकाबले में, तो स्ट्रेट फॉरवर्ड पिक तो नहीं बन सकते हैं ये, बट क्योंकि इस गेम में लेफ्ट हैंडर है जीएल में बिल्कुल ट्राई करेगा। पीयूष चावला खेलते हैं तो will be an interesting choice.
बट वापस uh, क्योंकि सामने ऐसे प्लेयर्स हैं जो लेग स्पिन अच्छा खेलते हैं, I don't think इन्हें भी जगह मिल पाएगी। Akash Madhwal good player specially when bowling first. हमने लास्ट गेम में देखा even though DK hit him for lot of runs in the 18th over, फिर भी आके 20th over इन्होंने किया, not like वो ओवर भी कुछ खास किया, बट इसका ये मतलब है कि मैनेजमेंट को बिलीफ है इनमें एंड uh, जो दिन पे अच्छा करेंगे, जिस फेज में वो डालते हैं, सबसे बेस्ट चांस है ज्यादा से ज्यादा फैंटेसी पॉइंट्स इकट्ठे करने का। तो पहले बॉलिंग करते हुए डेफिनेटली टीम में रहेंगे। जेराल्ड कोएट्जिया, I think दो bowlers Gerald Coetzee and Jasprit Bumrah threat बनेंगे for for Ruturaj Gaikwad and Rachin Ravindra. While numbers ये नहीं दिखाते, जिस तरीके की बॉलिंग करते हैं, इनके पास आउट स्विंगर इन स्विंगर दोनों है। इन स्विंगर गायकवाड़ को परेशान करता है एंड आउट स्विंगर इनको रचिन रविंद्र को परेशान करता है। तो आउटसाइड एज एंड एलबीडब्ल्यू ये पूरी तरीके से गेम में आ जाएगा। हेंस इस पॉइंट का ध्यान रखिए कि अगर आप बुमराह एंड कोएट्जी को सीवीसी करना चाहते हो इन सम जीएल टीम्स, वहां पे बिल्कुल चांस लीजिएगा on Rachin Ravindra and Ruturaj Gaikwad. Jasprit Bumrah of course same category में, वाइल विकेट्स खास नहीं है वर्सेस चेन्नई, ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है, क्वालिटी बॉलर है, one of the best in the world, so सीधा सीधा आपके बेस टीम में ये आ जाएंगे। Exchange22 पे लीडर बोर्ड चल रहा है, don't miss out on participating. App का लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। अब चलते हैं straight towards the Chennai Super Kings and of course while Rachin Ravindra यहाँ खेले नहीं पहले, बहुत ही क्वालिटी प्लेयर हैं एंड सेकंड बैटिंग करते हुए ना चेज और भी इफेक्टिव हो जाएंगे, एज फिर वो जो स्टार्टिंग वाली मूवमेंट है will not be in play. Ruturaj Gaikwad 33 की average versus MI and at Mumbai भी ठीक ठाक नंबर्स। जीएल में मे बी इन पे आप चांस ले सकते हो। अगर मैं सिर्फ मिनी जीएल्स खेल रहा हूँ तो मैं मे बी बेस टीम में भी इन पे चांस ले लूंगा। इस लास्ट गेम में भी वर्सेस केकेआर इन्होंने रन तो बनाए बट स्ट्राइक रेट एक कंसर्न था, पिच इतनी आसान नहीं थी एक्सेप्टेड, बट वो पूरे फ्लो में अब तक मेरे हिसाब से लगे नहीं है। डैरिल मिचेल, अब वाइल यहाँ पे लिखा है NA at Mumbai in T twenties, अगर आपको वर्ल्ड कप का सेमीफाइनल याद है तो आपको पता है कि डैरिल मिचेल ने वहाँ क्या किया था। He gave a big scare to the India team and अगर आपको याद है तो कमेंट्स में जरूर बताइएगा। सो ये कंडीशंस में बैटिंग करना बिल्कुल पसंद करेंगे। बुमराह के सामने एक मैचअप डेफिनेटली है, दो बार आउट किया इनको 8 बॉल में, बट uh, उसके अलावा अगर उनको अच्छे से खेल गए तो अच्छी बैटिंग कर सकते हैं। प्लस यहाँ पे इनका मीडियम पेस भी काम आ सकता है, अगर स्पिन का दिन खराब गया तो इनका विद the ball भी रोल यहाँ पे बन सकता है। तो definitely will be in my base team. Ajinkya Rahane top choice again batting के हिसाब से, इन कंडीशंस को अच्छे से जानते हैं ये, बट सामने की बॉलिंग काफी क्वालिटी है तो बेस टीम में ले लेना मुश्किल बनेगा। Shivam Dube, I won't be surprise अगर इनके सामने मोहम्मद नबी को जल्दी लाया जाए। वर्सेस एमआई 25 की एवरेज एंड एट मुंबई काफी अच्छे नंबर, सो Definitely a player worth considering, but Bumrah के सामने भी एक बड़ा मैचअप है। सो मेरे हिसाब से मैं इस गेम पे इन पर चांस ले सकता हूँ। एज हमने लास्ट गेम में भी देखा, पहले स्टार्टिंग में कुछ अच्छी बॉल्स डाली गई, बट एक चांस मिस कर दिया गया एंड उन्होंने उसका पूरा फायदा वहां पे उठाया। सो I think may be इन पे चांस लिया जा सकता है, स्पेशली क्योंकि अजिंक्य रहाणे एक तरफ है जो थोड़ा ज्यादा खेले इन कंडीशंस में, एंड क्वालिटी बॉलिंग के खिलाफ अब तक वो बड़ी टेस्ट बाकी है जो इस गेम में होगी for Shivam Dube. Ravindra Jadeja versus MI 22 wickets, तो कुछ खास नंबर्स नहीं। ये अगर पहले बॉलिंग करते हैं थोड़ा सा डिफेंसिवली यूज किए जाते हैं एंड इन कंडीशंस में बॉलिंग करना आसान नहीं होगा, स्पेशली फॉर अ स्पिनर, तो वहां पे आप चांस ले सकते हैं। आप देख सकते हैं एट मुंबई 24 मैचेस में सिर्फ 19 wicket, so not a great record. Definitely आप इन पे एक रिस्क ले सकते हो if is bowling first. Bowling second में मतलब नहीं बनेगा उतना, एज फिर बैटिंग फर्स्ट में भी मौका मिलेगा एंड अंडर प्रेशर एक दो विकेट्स निकाल सकते हैं in the second innings. M S Dhoni obviously only a GL pick क्योंकि काफी लो आ रहे हैं, बट अच्छे फॉर्म में डेफिनेटली जीएल में ट्राई करिए। जो आपको लग रहा है एक दो टीम में अगर किशान जल्दी आउट हो जाते हैं या आपको लग रहा है कि जल्दी वहां पे विकेट्स गिर जाएंगे अगर चहर खेलते हैं या कोई और वहां पे खेल रहे हैं स्लॉट में, तो वहां पे चांस लीजिए, एल्स बेस टीम में तो नहीं ले पाओगे। शार्दुल ठाकुर डेफिनेटली इन्हें मैं कंसिडर कर रहा हूँ for the base team in this game. 12 match में 10 wickets versus MI and at Mumbai 26 matches में 25 विकेट्स। ये कंडीशंस को इनसे बेहतर कोई ही जानता होगा। As with the bat with the ball पहले बहुत कंट्रीब्यूट कर चुके हैं on this ground. Last game में ऑफ कोर्स इतने खास लगे नहीं, बट बहुत बहुत अरसे के बाद खेले वो, वो उस सिचुएशन में। देखते हैं इस गेम में कितना रोल इनका बनता है। तुषार देशपांडे अच्छे फ्लो में लगे हैं, ये भी बहुत बॉलिंग कर चुके हैं एट this venue. 8 match में 11 विकेट्स एंड जीएल में अगर आप एक दो टीम्स में कंसिडर कर रहे हो कि मुंबई की पूरी टॉप ऑर्डर कोलैप्स करेगी या 3-4 विकेट जल्दी गिरेंगे, तो वहां पे इस सिचुएशन में आप ले सकते हैं, specially if is bowling first. Deepak Chahar, इन्होंने एक बार मुंबई के सामने वही तहलका मचाया था एंड जल्दी विकेट्स निकाले थे, but I don't think he will be easy pick in the base team क्योंकि इतना पेस उनके पास है नहीं एंड यहाँ पे अगर मूवमेंट नहीं मिला तो बहुत सारे रन्स बन सकते हैं। महेश तीक्षणा, इनका भी फॉर्म काफी खराब, इन्हें भी आप तभी ही उस सिचुएशन में ले सकते हो जहां पे आपको लग रहा है कि मुंबई के 3-4 विकेट्स जल्दी गिर जाएंगे। कुछ ओवर्स पावर प्ले में डाल सकते हैं किशान के सामने एंड रोहित भी थोड़े ससेप्टेबल होते हैं in the start against off spin. Don't be surprise वो इनसाइड एज वहां पे पीछे बोल्ड हो जाए या बैक पैड पे इनका एलबीडब्ल्यू इन्हें मिले, तो वापस ये भी सिर्फ एक जीएल सिचुएशन है, बेस टीम में नहीं ले पाओगे। Mustafizur Rahman definitely to be considered when he is bowling first. 14 matches 11 wickets at Mumbai, but ये डाल रहे हैं 18th and 20th over. So while ये जो पिच है इनके कंडीशंस को कंडीशंस के हिसाब से इनकी बॉलिंग सूट नहीं करेगी क्योंकि अपॉर्चुनिटी वैल्यू बहुत है, तो ड्रॉप करना रिस्की होगा। इन्हें आप सिर्फ जीएल में ड्रॉप करिए, बेस टीम में बिल्कुल रखना पड़ेगा, specially if is bowling first. Pathirana unlikely to play in this one. Matchups की बात की जाए तो सूर्य कुमार वर्सेस रविंद्र जडेजा, 4 डिसमिसल्स एंड स्ट्राइक रेट यहाँ पे सिर्फ 78 का।
तो बहुत बड़ा मैचअप ये। Shivam Dube versus Bumrah versus strike, वापस strike rate only of 59 and 2 dismissals in 17 balls. Hardik Pandya versus Mustafizur Rahman, 2 dismissals and strike rate of just 33. And Surya Kumar Yadav versus Shardul Thakur, strike rate 135 का है, बट वापस यहाँ पे 2 डिसमिसल्स हैं जस्ट 17 बॉल्स। सो ये आपको एक साइन दे रहा है कि अगर आपको जीएल पे चांस लेना है मे बी सूर्या पे, तो बिल्कुल यहाँ पे ले सकते हैं। तो ये रहे हमारे आज के मैचअप्स। अब बनाते हैं हमारी आज की fantasy team. So let's go and make our fantasy team right away. Keeping section से आपको ऑफ कोर्स आपकी एक ही स्ट्रेट फॉरवर्ड चॉइस है इन ईशान किशन। वाइल बैटिंग सेक्शन की बात की जाए तो रोहित शर्मा, सूर्य कुमार यादव आपके लिए स्ट्रेट फॉरवर्ड पिक्स बनेंगे। रचिन रविंद्र भी मेरे हिसाब से एक बहुत अच्छी choice. I will go between one between Rohit and Ruturaj, जो भी चेस कर रहा है उनके साथ। ऑलराउंडर्स की बात की जाए तो Ravindra Jadeja, Hardik Pandya and Daryl Mitchell होंगे मेरे straight forward picks in this one. Nabi for GL and Shepherd for GL. Bowling में आप जाएंगे विद बुमराह एंड कुर्जी, ये दोनों होंगे आपके स्ट्रेट फॉरवर्ड पिक्स। मुस्तफिजुर रहमान अगर पहले बॉलिंग करते हैं तो डेफिनेटली बेस्ट टीम में आ जाएंगे, एल्स आप लेंगे यहाँ पे आकाश मधवाल को, वाइल यहाँ पे शार्दुल ठाकुर एक ठीक ठाक पिक बन सकते हैं बेस्ड ऑन द कंडीशंस. तो ये बन रही है अभी के लिए हमारी रफ टीम। आई थिंक यहाँ पे इनको निकाले तो ये जो प्लेयर्स है प्रिटी मच लॉक रहेंगे। Rohit Sharma ऑफकोर्स सिचुएशनली होंगे based on if he is batting first और batting second, but all in all ये जो 8 प्लेयर्स हैं आपकी बेस टीम्स ज्यादातर इनकी अराउंड ही रिवॉल्व करेगी even in your grand leagues. And जो लास्ट 3 स्लॉट्स है वो हम भर सकते हैं only after the toss. But मैं एक बार आपको बता देता हूँ कि क्या सिचुएशंस में आप किन प्लेयर्स को ले सकते हो, एज मे बी आज डेडलाइन पे अवेलेबल नहीं होगा। Rohit Sharma if he is batting second in the chase, while Ruturaj Gaikwad if he is batting second in the chase, Shivam Dube if he is batting first and अगर अच्छी बैटिंग कंडीशंस लगी, same for Ajinkya Rahane. If MI bat first then one between Tim David and Tilak Varma आप जा सकते हैं। तिलक वर्मा थोड़े ज्यादा सेफ एज ज्यादा अपॉर्चुनिटी उन्हें वहां पे मिल जाएगी। तो अभी के लिए if you are assuming that Mumbai is batting first, यहाँ पे आप जा सकते हैं विद तिलक एंड अज्यूमिंग कि ऋतुराज वहां पे चेस करेंगे तो आप उनके साथ चले जाएंगे। एंड जो लास्ट स्लॉट है यहाँ पे, क्योंकि हम अज्यूम कर रहे हैं कि मुंबई पहले बैटिंग करेगी, इसका ये मतलब है कि सीएसके पहले बॉलिंग करेगी एंड वहां पे मुस्तफिजुर गेम में आ सकते हैं। ये आप चेंज कर दीजिएगा इफ मुंबई बॉल फर्स्ट, फिर आप चले जाइए with Madhwal in the slot of Rahman. And ये जो बैटिंग सेक्शन है वहां पे आप ऋतुराज के बदले जाएंगे विद रोहित शर्मा एंड तिलक के बदले आप जा सकते हैं with Ajinkya Rahane. Captaincy vice captaincy की बात की जाए तो Hardik Pandya looks like the safest choice whether he is bowling first और बैटिंग फर्स्ट, क्योंकि आपको ऑलराउंड वैल्यू अच्छी खासी मिल जाएगी। वाइल वाइस कैप्टनसी के लिए कोई स्ट्रेट फॉरवर्ड नहीं, क्योंकि बुमराह का फॉर्म बहुत ही ज्यादा अच्छा है, specially if is bowling first तो डेथ में भी मौका आएगा, तो आप उनके साथ यहाँ पे जा सकते हैं। तो अभी के लिए ये बन रही है मेरी रफ कॉम्बिनेशन। ऑफ कोर्स ये based on the toss change होगी जो मैंने आपको सिनेरियोज बताई।
बट ऑल इन ऑल ये रहा आज का हिसाब। Grand league captaincy, vice captaincy choices, low select dark horse pick Shardul Thakur and high select dropless bomb आपको मैं ऑलरेडी टीम सेक्शन में बता दिया था, whoever bats first between Rohit and Rutu. Batting first bowling second Jadeja होंगे एक effective CVC choice and batting second bowling first Daryl Mitchell. दोनों सिचुएशंस में मुंबई के इनफॉर्म प्लेयर्स हार्दिक, बुमराह, कोएट्जी एंड स्काई। तो ये रहा हमारा आज का प्रीव्यू। आई होप आप सभी को पसंद आया हो। Exchange22 पिक्स की तरफ भी चलते हैं यहाँ पे एंड समझते हैं कि कौन हो सकते हैं आज के टॉप पिक्स। तो यहाँ पे Exchange22 पे चलते हैं। यहाँ पे आपको दिख रहे हैं from the Mumbai side of things Tilak Varma if he is batting first at 32, same for Tim David at 25 will be a good choice. Jasprit Bumrah at 36, दो विकेट लिए तो आप इन द प्रॉफिट जोन होंगे। Gerald Coetzee bowling first at 30 and Akash Madhwal bowling first at 26। फिर चलते हैं यहाँ पे सीएसके की तरफ, Mustafizur Rahman at 30 and Daryl Mitchell, I think दोनों सिनेरियोज में 34 एक वेल प्राइस पिक है, तो डेफिनेटली उनके साथ जा सकते हैं। तो ये रहा हमारा आज का प्रीव्यू। आई होप आप सभी को पसंद आया हो। जल्दी मिलेंगे एक और प्रीव्यू के लिए। Thank you so much for tuning in. Do remember to join us at the rate Fantasy Cric Pro on Twitter and Telegram for the final teams and updates. Not sure अगर आज फाइनल अपडेट दे पाऊंगा कि नहीं, but will try my best. Do like, comment, share and subscribe and do hit the bell icon for further previews. Thank you.